दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने अगर नॉइस की स्मार्ट वॉच खरीदी है तो आप इसको कैसे चालू करेंगे, कैसे ऑन करेंगे। ओके, तो इसको ऑन करने के लिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली यहाँ पे ये पावर बटन इस टाइप से एक दिख रही होगी। ओके, आपको इसको थोड़ी देर प्रेस करे रहना है। अब जब आप इसको थोड़ी देर तक दबाए रहेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके सामने इस टाइप से ये चालू हो जाएगी, बूट हो जाएगी और यहाँ मतलब नॉइस का नेम लिख के आया होगा, आप देख सकते हो, और उसके बाद ये इंटरफेस आ जाएगा इस टाइप से। ओके, अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको दिखाएगा इस टाइप से download app and pair with device. तो आपको यहाँ पे क्यूआर एक दिखा रहा होगा। ओके, आपको अपने फोन में इसी क्यूआर को जो है स्कैन कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कि हम स्कैन कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे हमने ये क्यूआर जो है वो स्कैन कर लिया। ठीक है, यहाँ पे हम चले गए वेबसाइट पे, तो आपके सामने जो है ये ऐप खुल जाएगा नॉइस फिट नाम का। ओके, आप चाहें तो डायरेक्टली आप जो है गूगल प्ले स्टोर में चले जाइएगा और यहाँ पर नॉइस फिट नाम से ऐप सर्च कर लीजिएगा तो वो आपको दिखा देगा। ठीक है, यहाँ पे हमने सर्च किया, आप देख सकते हैं वही ऐप आ गया। आपको सिंपली इस पे इंस्टॉल पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है अपने फोन में, और इसको डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली इस ऐप को ओपन कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन करते ही आपको जो है यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे नीचे टर्म्स एंड कंडीशंस दिखा रहा होगा, तो आपको इस पे क्लिक कर लेना है, मतलब चेक कर देना है एंड एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे फिर से क्लिक कर देना है। उसके बाद लिखा है स्टार्ट your fitness journey, तो फिर आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तो आप गूगल जीमेल के थ्रू कर सकते हैं। ओके, तो आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने आईडी आपकी ओपन हो जाएंगी, जो भी लॉगिन होंगी आपके फोन में। तो आपको जिससे भी लॉगिन करना हो आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा, जिस भी जीमेल आईडी से। क्लिक करते ही आपसे यहाँ पे पूछ रहा है व्हाट्स your number. Okay, तो आपको यहाँ पे अपना नंबर डाल देना है। नंबर डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपसे मांगेगा लोकेशन, तो आप यहाँ पे वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे भी इसको जो भी परमिशन पूछ रहा है वो अलाउ कर दीजिएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको नीचे ही यहाँ पर दिखा देगा इस टाइप से आपकी डिवाइस। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो वॉच है वो यहाँ पर इस टाइप से दिखाई दे रहा है। अगर नहीं दिखाता है तो आप सिंपली स्कैन पे क्लिक करिएगा। ओके, और यहाँ पर अलाउ करिएगा और यहाँ पे जो है इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिएगा इस टाइप से। ठीक है, जैसे ही आप इसको यहाँ पे ये स्कैन करेंगे तो आपके में ये ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पर दिखा देगा। ठीक है, जैसे हम यहाँ पर दिखाते हैं, ये देखिए वॉच का नाम दिखा दिया। ओके, और यहाँ पर आपको वॉच में ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिखा देगा पेयर विद दिस डिवाइस, तो आपको टिक पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पर नीचे नाम दिखाई दे रहा है, जैसे कि यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, ओके, यहाँ पे नीचे ही इस टाइप से नाम दिखा रहा है, तो आप सिंपली इस पे क्लिक करिएगा। तो फिर से आपको यहाँ पे दिखा देगा पेयर विद दिस डिवाइस, आपको यहाँ पे टिक पे क्लिक करना है। जैसे ही टिक पे क्लिक करेंगे ये पेयर हो जाएगी, पेयर्ड सक्सेसफुल आपको दिखा देगा। बस आप स्टार्ट यूजिंग पे क्लिक कर लीजिए और ये आपकी नॉइस की स्मार्ट वॉच इस टाइप से ऑन हो जाएगी। अब यहाँ पे आप इसको अपना यूज कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।